जबलपुर के आधाताल थाना शेतर अंतरगत 28 सितंबर को पावर हाउस में अमित जोशी नामक युवप को उसके दोस्त फिरोज अंसारी ने गोली मार कर खायल कर दिया था इसके बाद पुलिस ने फिरोज अंसारी को पूर्व में गिरफ्तार कर लिया था वहीं फिरोज का एक साथी जरताब जिससे फिरोज ने पिस्टल ली थी वह भी वारदात के समय फिरोज के साथी था वहीं घटना के बाद जरताब बनारस भाग गया था जिसकी तलाश पुलिस टीम को बनारस भीजा गया था पुलिस ने बनारस से जरताब को गिरफ्तार करते हुए उसके कब्जे से पिस्टल और कार्टूस चप्ट किये हैं तोहीं पुलिस अदिक शप्ट ने बताया कि आमित और फिरोज गहरे दोस्त थे लेकिन अमित के द्वारा फिरोज को उसके लिए किसी लड़की से बात करन है जबलपुर के वाजित खान की रिपोस्त अठाई सितंबर को संजय नगर संकर हुटल के पास एक घटना करम हुआ था जिसमें अमित जोशी को उसके ही एक करीवी दोस्त प्रोज खान बारा गोली मारकर भायल कर दिया गया था इस पूरे प्रकंड में इंवेस्टिकेशन किया और इस प्रकंड में फायरार्म कहनी करने वाले रोज खान को और उसके साथी जरताव को गरतार किया गया है फायरार्म उस समय जरताव अपने पास रखा हुआ था जिसको खान ने उससे लेके और उसको गायल किया है उसमें आरुकी उफ्तार हो गया है मामला जो सामने कि कि लड़की से बात करने एक लिए फ्रोज खान को इंसिस्ट कर रहा था और उसको लेके बात बिगडी इनकी और आपसी दोस्त होने के बागी दुनों ने उसको घायल कर दिया कि रोज खान और जर्ताब दौनों गृतार का लिया गया है तीन सो साथ आई पीसी का इसे प्रकम बंगी हो जुजाता है